हेलो मेरे यूट्यूब फैमिली, आप सबको राधे राधे। आजकल गर्मी तो कितनी ज़्यादा है और ऊपर से बच्चे भी और भी घर में हैं और भी दिमाग की गर्मी ज़्यादा कर रहे हैं। तो गर्मी का एक ही मज़ा है जो कि आम, फलों का राजा आम, जामुन, कटहल, लीची, बहुत सारे फ्रूट जो कि गर्मी में आते हैं। ऐसे तो हम आम का बहुत रेसिपी ट्राई करते हैं, रोज mango shake, mango pudding, mango ice cream, आम रस, बहुत कुछ खाते हैं। आज मैं लेके आई हूँ आम की एक नई चीज जो कि जो आम पक गए हैं या थोड़ा सूख गए हैं, कच्चा खाने में अच्छा नहीं लगेगा काट के, उसी आम से मैं आज एक बहुत ही मजेदार चीज बनाने जा रही हूँ। इसके ले लिए मैं चार पांच आम जिसका पाल्प निकाल लिया। फिर ले लेंगे दो कटोरी मैदा, आप आटा भी ले सकते हैं, और एक कटोरी चावल की पाउडर, और ले लेंगे चीनी एक कटोरी, और ले लेंगे थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा दो चार दाना इलायची। सारे जो पाउडर है इसे एक साथ मिला के जो आम की पाल्प मैंने बना के रखे हैं ना, उसके साथ बनाएंगे। ये चीज आप एक बार खाएंगे ना तो आपके घर में तारीफ की बारिश हो जाएगी, इतनी टेस्टी। मैं अक्सर इस रेसिपी को बनाती हूँ। हमारे आम का पेड़ है ना, तो कोई आम तो बहुत अच्छे से निकालता है, आता है नीचे, और कोई कोई जो आम पेड़ से आते हैं ना थोड़ा सूख जाते हैं। तो मैं ये रेसिपी बनाती हूँ और ये दो तीन दिन रह जाता है। तो दोस्तों सारे मिश्रण को हम जब मिलाएंगे देखेंगे ये बहुत टाइट हो गया। तो आप चाहे तो इसे थोड़ा सा पानी में डो लगा लीजिए। अगर आपके पास पाउडर शुगर है तो डो पतला लगाएंगे, लेकिन मेरे पास ना पाउडर शुगर खत्म हो गया, इसलिए ये जो चीनी है पैकेट वाला चीनी बहुत मोटा वाला है, तो इसे ना पानी छोड़ने में थोड़ा टाइम लगेगा, आधा घंटा, इसीलिए मैं इतना टाइट डो कर रही हूँ। आप देखेंगे जब पान जब चीनी मेल्ट हो जाएगा ना, जो डो है एकदम पतला हो जाएगा। तो इसे हम ढक के कम से कम पंद्रह मिनट रेस्ट के लिए छोड़ देंगे। तो दोस्तों देख रहे हैं मैं कितना टाइट डो बना के रखे थे, चीनी की वजह से कितना पतला हो गया। अगर आप पतला चीनी यानी कि माहीन चीनी, भूरा शक्कर आप डालते हैं तो उस टाइम आप इस टाइप से बना दीजिए। फिर इसमें हम मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा कटी हुई काजू। आप काजू की जगह पे नॉर्मल मूंगफली भी डाल सकते हैं, उससे भी टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो इसे हम बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। दोस्तों इसे हम थोड़ा सा फेंटेंगे, ज्यादा हम नहीं फेंटेंगे। फिर इसे हम तेल में फ्राई करेंगे। जी दोस्तों तेल में, कढ़ाई में मैंने तेल गरम कर लिया। आजकल मैं ना इंडक्शन में ही ज्यादा बनाती हूँ क्योंकि इतनी गैस की भी गर्मी है, तो ऊपर से इतना भयंकर गर्मी, मेरे यहाँ पे तो पैंतालीस छेचालीस है पंजाब में। तो आप लोगों पे कितना गर्मी है तो कमेंट करके जरूर बताइएगा। फिर इसे हम जो छोटा छोटा जैसे इसे हम बड़ा की शेप में ना मतलब फ्राई करेंगे। छोटा छोटा गोली गोली जैसा। ये एक्चुअली हमारे में ताल से बनते हैं। आप चाहे तो केले में भी बना सकते हैं इसे। बंगाली में तो बड़ा बोलते हैं, आम की बड़ा। तो इस तरह से आप छोटा छोटा बना सकते हैं। आप चाहे तो इसे थोड़ा बड़ा शेप में, मालपुआ की शेप में भी बना सकते हैं। उससे भी ये जो रेसिपी है ना, बहुत अच्छे से बन के तैयार हो गया। तो दोस्तों देख रहे हैं इंडक्शन का एक ही मतलब जो बोलते हैं, खराब चीज़ है कि नीचे जल्दी बैठ जाता है इंडक्शन में। आप चाहे फ्लेम कितना भी लो करे, ये नीचे वाला पहले पक जाता है। तो मैं यहाँ पे इतनी गर्मी की वजह से इंडक्शन में कर रही हूँ। तो इसे ना फ्राई करने के टाइम दोस्तों लो टू मीडियम पे कीजिएगा, कभी भी हाई पे मत कीजिए, क्योंकि ये जो अंदर से कच्चा रहेगा फिर बाहर से पक जाएगा। तो दोस्तों जब मैंने दो से तीन बार यानी कि दो से तीन बैच में मैंने यहाँ पे सारे बड़ा को फ्राई कर ले। इसे बना, फ्राई करने में सात से आठ मिनट लग जाता है। लो टू मीडियम में, हाई पे नहीं करेंगे। <laughs> तो दोस्तों देख रहे हैं यहाँ पे मेरी सारी बड़ा जो है ना बन के तैयार हो गया है। इसे आप चाहे तो गर्मा गर्म खाइए, नहीं तो थोड़ा सा ठंडा करके खाइएगा। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही नरम ये बड़ा है। इस रेसिपी को ज़रूर एक बार ट्राई कीजिएगा, बहुत ही यम्मी है। बच्चे ना इस रेसिपी का फ़ैन हो जाएगा। तो दोस्तों, वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं किसी और नए वीडियो में।